क्वेश्चन नंबर तीन है, क्या बिंदु एक पाँच दो तीन माइनस दो ग्यारह संरेखी है? हम पहले देखेंगे कि संरेखी क्या होता है। इसके लिए पहले हम एक लाइन से इसको बिंदुवत करते हैं कि यह एक रेखा है, यह एक रेखा है, ये बिंदु ए है, ये बिंदु ए है जिसका मान है एक और जिसका मान है एक और पाँच। यहाँ बिंदु मान लो बी मान लेते हैं, बी मानते हैं तो बी का मान कितना है, बी का मान है दो और तीन, और तीसरा बिंदु सी मान लेते हैं, ये बिंदु बी हो गया, ये बिंदु हो जाएगा सी, माइनस के दो और ग्यारह। अब हम देखो ये देखते हैं कि संरेखी क्या होता है। संरेखी यानी कि नहीं दो का, हम पहले ए बी के बीच की दूरी ज्ञात करेंगे, फिर बी सी के बीच की दूरी करेंगे, फिर सी और ए के बीच की दूरी करेंगे। पहले हम ए बी के बीच की दूरी ज्ञात करेंगे, फिर बी सी के बीच की दूरी ज्ञात करेंगे। जब इन दोनों दूरियों का योग यदि ए सी के बराबर आता है तो यह एक संरेखी होगी। यदि ये इन दोनों दूरियों का मान यदि तीसरी के बराबर नहीं आता है तो संरेखी नहीं होगी। तो सबसे पहले हम ए बी के बीच की दूरी ज्ञात करते हैं, तो लिखेंगे ए बी के बीच की दूरी, ए बी के बीच की दूरी बराबर सूत्र क्या हो जाएगा, X two X two minus X one की square plus Y two minus Y one की स्क्वायर, ये इसका सूत्र हो जाएगा। देखो इसको हल करोगे तो क्या हो जाएगा, इसको लिख लो मान बराबर एक्स टू का मान क्या है, यहाँ इन दोनों के बीच ए बी की कर रहे हैं तो एक्स टू का मान हो गया हो जाएगा दो, तो लिखेंगे अंडर रूट दो माइनस एक की स्क्वायर प्लस वाई टू क्या है, तीन माइनस पाँच की स्क्वायर बराबर। जब इसको हल करेंगे तो क्या आ जाएगा, दो में से एक जाएगा एक, एक की स्क्वायर क्या हो जाएगा, यहाँ लिख देंगे एक की स्क्वायर प्लस, देखो यहाँ तीन है, तीन में से माइनस दो जाएंगे, जब तीन में से माइनस दो जाता है तो माइनस का दो आएगा, क्योंकि बड़ी संख्या माइनस की दो है, छोटी संख्या प्लस की तीन है, तो बड़ी संख्या में छोटी संख्या घटाएंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस दो की स्क्वायर। जब हम इसको हल करेंगे तो हमारा मान आ जाएगा, देखो एक की स्क्वायर क्या होता है, एक होगा, प्लस माइनस दो की स्क्वायर क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और चार हो जाएगा। जब हम इसको हल करेंगे तो क्या आ जाएगा, अंडर रूट पाँच, क्या आ जाएगा, अंडर रूट पाँच। पहला मान हमारे पास ए बी के बीच की दूरी आई है, वो कितनी आई है, अंडर रूट पाँच। अब बिंदु बी और सी के बीच की दूरी ज्ञात करते हैं, बिंदु बी और सी के बीच की दूरी ज्ञात करते हैं, तो बी सी के बीच की दूरी, बी सी के बीच की दूरी, बी सी के बीच की दूरी ज्ञात करने का सूत्र हो जाएगा under root X two minus X one की square plus Y two minus Y one की स्क्वायर, ये इसका मान हो जाएगा, सूत्र हो जाएगा। देखो अभी हम इसको हल करेंगे, क्या करेंगे, हल करेंगे तो हल करेंगे तो under root X two, X two यानी बी और सी का करते हैं तो एक्स टू का मान हो जाएगा माइनस का दो और एक्स वन का हो जाएगा दो, तो एक्स टू का मान है माइनस दो, तो यहाँ लिख देंगे माइनस का दो, फिर ये माइनस सूत्र वाला, फिर एक्स वन का मान कितना है दो है, तो यहाँ लिख देंगे दो की स्क्वायर प्लस वाई टू का मान है माइनस के ग्यारह, तो वाई टू का मान लिख देंगे माइनस का ग्यारह और फिर माइनस सूत्र वाला, फिर वाई वन का मान कितना है तीन की स्क्वायर। जब हम इसको आगे हल करेंगे तो अंडर रूट माइनस दो की स्क्वायर के क्या हो जाएगा माइनस का चार, चार की स्क्वायर हो जाएगा माइनस चार और स्क्वायर, फिर प्लस देखो माइनस माइनस क्या हो जाएगी, संख्या जुड़ जाएगी, तो माइनस का ग्यारह और माइनस का तीन कितने हो गए माइनस के चौदह, तो यहाँ हो जाएगी माइनस के चौदह, कितने हो जाएंगे माइनस के चौदह की स्क्वायर। जब हम इसको हल करेंगे तो आ जाएगा मान क्या आ जाएगा अपना, आ जाएगा चार की स्क्वायर कितना होता है सोलह, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, चार की स्क्वायर सोलह हो गया, प्लस देखो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, माइनस माइनस तो हो जाएगा प्लस, और चौदह की स्क्वायर होता है, चौदह का वर्ग करते हैं तो कितना आता है एक सौ छियानवे आता है, कितना आता है एक सौ छियानवे। अब दोनों को हम क्या कर देंगे जोड़ देंगे, जब हम दोनों को क्या करेंगे जोड़ेंगे तो कितना आता है, इधर जोड़ लेते हैं एक सौ छियानवे और सोलह, दो नौ और एक दस और एक ग्यारह और दो सौ बारह, कितना मान आ जाएगा दो सौ बारह, इसका मान आ जाएगा दो सौ बारह, कितना मान आ जाएगा इसका मान आ जाएगा बराबर अंडर रूट दो सौ बारह, यानी दो सौ बारह किसका वर्गमूल आ गया इसका आ गया, वर्गमूल नहीं वर्ग आ गया, क्या आ गया वर्ग, यानी इन दोनों संख्याओं को जब जोड़ते हैं सोलह प्लस एक सौ छियानवे को जोड़ते हैं तो मान आता है दो सौ बारह। अब हम मान निकालते हैं ए और सी के बीच की दूरी, यानी ए बी का मान हमने निकाल लिया, बी सी का मान हमने निकाल लिया, अब सी ए का मान निकालते हैं, सी और ए का, तो हम यहाँ लिखेंगे सी ए के बीच की दूरी, सी ए के बीच की दूरी बराबर मान हो जाएगा एक्स X two minus X one की square plus Y two minus Y one की स्क्वायर। अब देखो जब हम इसको हल करेंगे तो क्या लिखेंगे, पहले लिखेंगे अंडर रूट एक्स टू का मान सी ए है तो यहाँ ये पहला बिंदु माना जाएगा, ये दूसरा बिंदु। तो देखो सी ए तो इसमें पहला मान हो जाएगा एक्स टू का मान, ये हो जाएगा एक्स वन का मान, एक्स टू एक्स वन। तो यहाँ लिखेंगे एक्स टू का मान है एक माइनस एक्स टू का मान एक हो गया, एक्स वन का मान माइनस के दो, एक माइनस ये है, एक माइनस ये दो वाला है, तो ये दोनों माइनस को हम क्या कर देंगे, कोष्टक में लिख देंगे प्लस वाई टू का मान कितना है पाँच, पाँच, फिर माइनस पाँच माइनस वाई वन का मान क्या है माइनस के ग्यारह, तो एक माइनस का ग्यारह हो जाएगा। अब देखो इनको हम क्या करेंगे, हल करेंगे, स्क्वायर कर दो, हल करते हैं तो क्या हो जाएगा, यहाँ देखिए यहाँ एक का एक हो जाएगा, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा दो, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और कितना हो जाएगा दो स्क्वायर, फिर प्लस देखो पाँच के पाँच माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, फिर है ग्यारह की स्क्वायर। जब हम इसको आगे हल करेंगे तो मान आ जाएगा हमारे पास दो और एक कितना हो गया तीन, तीन की स्क्वायर प्लस ग्यारह और पाँच कितने हो गए सोलह, सोलह की स्क्वायर। जब हम तीन की स्क्वायर प्लस सोलह की स्क्वायर, जब हम इसको आगे हल करते हैं तो मान आ जाएगा तीन के स्क्वायर कितना हो गया नौ प्लस सोलह के स्क्वायर क्या हो गया दो सौ छप्पन। तो इन दोनों को जोड़ेंगे, छप्पन और चार साठ और पाँच पैंसठ, तो इनका मान आ जाएगा दो सौ पैंसठ। अब देखो किन्हीं दो का योग तीसरे के बराबर है क्या, सबसे बड़ा मान दो सौ पैंसठ है, क्या दो सौ पैंसठ इन दोनों का बराबर है, यहाँ दो सौ बारह है, यहाँ मान हमें आया था अंडर रूट पाँच, दो दो सौ बारह और पाँच करें, इन दोनों को जोड़े तो तीसरे के बराबर मान नहीं है, क्या नहीं है, इसका मान तीसरे के बराबर नहीं है। जब दो का योग किसी तीसरे के बराबर नहीं है, अर्थात ए बी का मान A B plus B C not for A C, A C के बराबर नहीं है, यानी ए बी का मान ए बी और बी सी का मान है वो ए सी के बराबर नहीं है, अर्थात दिए गए बिंदु संरेखी नहीं है। अतः, अतः दिए गए बिंदु, अतः दिए गए बिंदु संरेखी नहीं है, संरेखी नहीं है, दिए गए बिंदु क्या नहीं है, संरेखी नहीं है। यह हमारा क्वेश्चन नंबर हो गया तीन।